जूलाना पुलिस के हाथ लगी एक बड़ी सफलता वार दस में दुकान से कपड़ा चोरी करने के आरोप में एक पुरुस और तीन महिलाओं को किया गिरपतार जूलाना कस्बे के वार दस में कपड़े की दुकान से चोरी करने के आरोप में पुलिस ने एक पुरुस और तीन महिलाओं को गिरबतार करने में सफलता हासिल की है पुलिस ने आरोपियों को गिरबतार कर आदालत में पेश किया जहां से उन्हें एक दिन के पुलिस रिमांड पर लिया गया है वार दस्त निवासी महिला राजबाला ने पुलिस को दीशी कहते में बता था कि तीस मार्च को दो पर बाद दो महिलाएं कपड़ा लेने के लिए दुकान में आई उसके बाद तीन महिलाएं फिरा गई पांचों महिलाओं ने उसे वह उसकी पूतरवदु को कुछ सुंगा दिया उसके उसकी पूतरवदु के गले से डेड़ तुल्य सोने का לאकेट भी महिलाओं ने चोरी कर लिया और दुकान से लगबग 70,000 रुपे का कपड़ा चोरी करके महिला यहां से फरार हो गई जिसके चलते उनकी यह घटना आने जाने वाली सीशी टीवी कैमरे में कैद हो गई जो पडोस में ही लगा हुआ था जिसमें महिलाएं इको गाड़ी में सवार होकर आ मिली है वहीं चोकी परभारी ने बता कि जो लाड़ा के वार दस्त निवासी महिला ने पुलिस को दी शिकात प्वान से लोगा ह्जिस पर पुलिस ने मामला दरज किया था चोकी इंसाज अनील कुमार ने बता कि पुलिस पुलिस अब महिलावा पुरुसों से गहनता से पूस्ताच करेगी महिलाव गिरफ्तार किया क्या आमला है तीस तारीक को एक स्कायद पराप वी भई राजवाला देविन वार्ड नमर दस ने दी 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 उसकी दुकान से कुछ महिलाव ने कपड़े तुराए हैं उसमें मामला दरजगर का आगा में कारवाई करते हुए आज इन महिलाव को गि कि मान्ड पर लिए इनके रिकोवरी की जाएगे नसे अच्छे कोई गाड़ी पकड़ी गई पहले पहले अज बाड़ी में यह समान ले गई गई ती वो गाड़ी रिकोवर भी किया आज इको गाड़ी है क्या लगता कहीं और भी नहों वार्डात को अंगान दिया अभी प लाइ कर दो और सुस्क्राइ कर दो